दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube परिवार में, और मैं दीनदयाल रामावत चैनल DD RAMAWAT से आप सभी का एक बार फिर से अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। साथियों, हम हमारे चैनल में रोज पशुओं से जुड़ी कोई ना कोई जानकारी, किसी न किसी समस्या के समाधान, किसी न किसी बीमारी के इलाज, कारण, लक्षण और जो भी उसके रोकथाम के उपाय हैं वो सब आप तक लेके आते हैं। हमारा उद्देश्य स्वस्थ पशु और खुशहाल किसान है, यानी पशु हमेशा स्वस्थ रहेंगे तो हमारे पशुपालक भाई, हमारे किसान हमेशा एकदम से मस्त और खुशहाल रहेंगे। तो साथियों, ये तभी संभव हो पाएगा जब उनके सभी पशु एकदम से स्वस्थ रहें, या बाय the way किसी कारणवश किसी भी पशु में कोई समस्या हो गई है तो वो अपने आप अपने घर पे उसका आसानी से इलाज कर सकें। और अगर घर पे वो इलाज करेंगे तो इलाज को शुरुआती अवस्था में ही वो इस्तेमाल कर लेंगे और अपने पशु को जल्द से जल्द ठीक कर लेंगे। और अगर पशु जल्दी ठीक हो गया तो उसके उत्पादन में जो कमी होने वाली है बीमारी की वजह से वो भी नहीं होगी और एकदम से सारा का सारा मैटर शानदार रहेगा। तो साथियों, इसी विषय को आगे बढ़ाते हुए मैं आज भैंसों में होने वाली कब्जी को पूरा का पूरा विश्लेषण को लेके प्रस्तुत हुआ हूं। तो आइए साथियों, वीडियो शुरू करते हैं। पशुपालक भाइयों, भैंस जब गोबर करना बंद कर दे उसे हम बोलचाल की भाषा में कब्ज, कब्जी या कई जगह गोबर बंद, बंद पड़ जाना, गोटा आ जाना या जमाव पड़ जाना, यानी कई शब्दों से इसे इस्तेमाल करते हैं। लेकिन वास्तविक बात यह है कि इस बीमारी में जो हमारी भैंस है वो गोबर करना बंद कर देती है। अब इस गोबर बंद करना बंद करने के क्या-क्या कारण हैं, क्या-क्या इसके हम उपचार कर सकते हैं, इसके बारे में आप संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो में आप अंत तक बने रहें। साथियों, पहले हम चर्चा करते हैं इसके कारणों की तरफ। इसके अगर कारणों में लिया जाए तो पहला और प्रमुख कारण है कोई ना कोई अटपटा चारा, दाना या बांटा हमारी भैंस खा लेती है और उसके बाद उसको पर्याप्त मात्रा में बराबर सही समय पे पानी नहीं मिल पाता है। इसकी वजह से ये जो गोटे की शिकायत है वो हो जाती है। कई बार ऐसा भी होता है कि भैंस अपने आप या हम उसको ज़्यादा बांटा दे देते हैं। ज़्यादा बांटा जब भैंस खा लेती है तो बराबर जुगाली नहीं हो पाती, और जब जुगाली नहीं हो पाती तो भी गोटे की संभावना, कब्जी की संभावना पूरी पूरी बनी रहती है। इसके अलावा साथियों, कई प्रकार की ऐसी बीमारियां भी है, कई प्रकार के इन्फेक्शंस भी है जिनकी वजह से भैंस जो है वो जुगाली करना बंद कर देती है, और जुगाली करना बंद करते ही ये कब्जी की शिकायत होना लाजमी है। साथियों, दूसरा जो प्रमुख कारण है कब्जी का, वो कारण है पेट के परजीवी।
यानी पेट के अंदर कई प्रकार के वर्म्स, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, गोलकर्मी, फीताकर्मी या चपटे कर्मी, कई प्रकार के कर्मी जो पशु के शरीर में रहते हैं, अगर बराबर हम उसकी डिवॉर्मिंग नहीं करवाएं, यानी इन पेट के कीड़े मारने की दवा हम बराबर ना दें, जिसके लिए मैंने आपको बता रखा है कि हर तीन महीने से डिवॉर्मिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। भैंसों के लिए तो विशेष ज़रूरी है, क्योंकि भैंसों में क्या है कि जब जो कचरा अंदर पड़ा रहता है और जब वो कचरा पेट के अंदर पड़ा है, उससे कई प्रकार की गैसेज जो है वो ज़्यादा बनती है। तो जब गैसेज ज़्यादा बनती है और उधर से अगर परजीवी है तो कई प्रकार की समस्याएं पैदा कर देते हैं, जैसे कि अभी हम चर्चा कर रहे हैं कब्जी के बारे में। तो कब्जी का जो दूसरा जो कारण है वो कारण परजीवी का भी है। तीसरा जो प्रमुख कारण है भैंसों में कब्जी का, वो है किसी न किसी बाहर की वस्तु यानी फॉरेन बॉडी का पशु के शरीर के अंदर चले जाना, जैसे कि प्लास्टिक, जूते, चप्पल, कई बार डिवॉर्मिंग बराबर नहीं होने से ये चीज़ें पशु खाने लग जाता है। तो ये जब चीज़ें पशु खाने लग जाता है, वो चीज़ें जब पेट में यानी उसके रूमन में चली जाती है, वो तो रूमन में भी कई बार बहुत बड़ा वो दड़ा बना देती है, या फिर जब आगे खिसक जाती है तो आंतों में कहीं ना कहीं चिपक जाती है, या उसकी जो बॉल बनती है वो आंतों में फिट हो जाती है, उसकी वजह से भी कब्जी हो जाती है। इसके अलावा साथियों, कई बार पशुओं में हर्निया हो जाता है, हर्निया की वजह से भी यानी पेट खिसकना जिसे बोलते हैं, उसकी वजह से भी कब्जी हो जाती है। कई बार आंतों में ट्विस्टिंग हो जाती है, जैसे पशु मान लो दौड़ा या खाना खाने के बाद अचानक वो दौड़ गया या इधर उधर से कहीं पे भी खड्डे में पैर गिर गया, तो उसकी वजह से आंत में ट्विस्टिंग हो जाती है। जो आंत है वो एक आंटी खा जाती है, जिसे हम नॉर्मल भाषा में बोलते हैं। तो उस आंटी की वजह से, जो आंत की आंटी है उसकी वजह से भी कब्जी हो जाती है। कई बार साथियों शरीर में पानी की कमी है भैंस के, और भैंस किसी भी कारणवश बराबर पानी नहीं पीती है, तो उसकी वजह से भी उसकी आंतों में सिकुड़न होती है, यानी आंतें चिपकने लग जाती है और ये जो गोटे की शिकायत है वो हो जाती है। एक और कारण भी है जो गर्भवती भैंसों में विशेष होता है, जैसे कि बच्चा अगर घूमना बंद कर जाए किसी भी कारण से, तो जब बच्चा घूमना बंद हो जाए तो उस समय आंतें भी बराबर मूवमेंट नहीं करेगी, और उनका मूवमेंट अगर बराबर नहीं होगा तो उसकी वजह से भी कब्जी हो जाती है। साथियों, सभी के सभी कारणों को जानने के बाद अब हम इसके इलाज की तरफ बढ़ते हैं कि हमें कब्जी का क्या इलाज करना है। तो साथियों, इसके इलाज के लिए कुछ प्रमुख बातें हैं, जिनमें से तीन या चार फॉर्मूले मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। उसमें से जो पहला और सबसे प्रभावी फॉर्मूला है उस फॉर्मूले में हमें डीवॉर्मिंग करवानी है, यानी कि पशु की डीवॉर्मिंग का मुद्दा अहम होता है। तो सबसे पहले हमें डीवॉर्मिंग करवानी है। डीवॉर्मिंग के लिए साथियों अगर हम देसी चीज लेना चाहें तो काला जीरी और हींग, भैंस के लिए आप 200 ग्राम काला जीरी लें और 50 ग्राम हींग लें, उन्हें कूट करके गुड़ में लड्डू बना करके खिला दें। और खिलाने के बाद 4 या 5 घंटे के बाद मैं जो आगे नुस्खा बताने जा रहा हूं वो नुस्खा हमें इस्तेमाल करना है। यानी कि ये नुस्खा हमें इस्तेमाल करने से पहले पहला काम हमें उसकी डीवॉर्मिंग करवानी है। साथियों, भैंस की कब्जी के इलाज के लिए हमने जो नुस्खा तैयार किया है उसमें हमें पहली जो चीज़ लेनी है वो है अरंडी का तेल, यानी जिसे अंग्रेजी में कैस्टर ऑयल बोलते हैं। हमें अरंडी का तेल साढ़े चार सौ एम एल लेना है। साढ़े चार सौ एम एल की बोतल भी आती है, उसी हिसाब से पैकिंग की हुई, तो वो हम साढ़े चार सौ एम एल अरंडी का तेल ले, ले सकते हैं। इसके अलावा हमें आधा किलो यानी 500 ग्राम चीनी लेनी है, शक्कर जो हमारे घर में उपलब्ध होती है, रहती है, तो आधा किलो हमें चीनी लेनी है। और इसके साथ आधा किलो से 1 किलो के बीच में हमें दूध लेना है। अब साथियों इन तीनों को मिला करके, अरंडी का तेल, चीनी और दूध, इन तीनों को आप मिला लें। दूध को एक बार आप गर्म करें, गर्म करने के बाद जो ही वो ठंडा होता है, बिल्कुल जिसमें हम अंगुली दे सकें, ठंडा होने के बाद उसमें हमें अरंडी का तेल और चीनी मिलाना है और दोनों को, तीनों को अच्छी तरह से हिला लेना है। और हिलाने के बाद हमें अपनी पशु को, अपने भैंस को नाल की सहायता से आसानी से हमें पिला देना है। और साथियों नाल देने के लिए मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि हमें क्या चीज़ ध्यान रखनी है। हमें भैंस की जो जीभ है उसको हमें खुला छोड़ देना है और पाइप की सहायता से या किसी भी नाल की सहायता से हम आसानी से भैंस को दवा पिला सकते हैं। साथियों तीसरा जो फॉर्मूला है उसमें हमें अगर पता हो कि किस चीज़ से कब्जी हुई है, यानी कोई चीज़ हमने ज़्यादा खिला दी या कोई अटपटी चीज़ खिला दी, उसकी वजह से अगर कब्जी हुई है तो हमें ये फॉर्मूला इस्तेमाल करना है जिसमें उसी चीज़ को लेना है जिसकी वजह से कब्जी हुई है और उस चीज़ को हमें जलाना है। जलाने के बाद जो राख बचती है उस राख को हम पाव से यानी कि 250 ग्राम से आधा किलो के बीच में वो राख लें और उस राख में 100 ग्राम मीठा सोडा मिला दें। और मीठा सोडा मिला करके चाहे आप लड्डू बना के खिला दें, चाहे आप उसको पानी में घोल करके नाल की सहायता से पिला दें। ये जो नुस्खा है हमारा तीसरा, वो भी एकदम से रामबाण नुस्खा है और आजमाया हुआ नुस्खा है। जहां पे किसी भी दवा से कब्जी नहीं खुलती है उसमें इस नुस्खे से आराम से कब्जी यानी जो गोटा है वो खुल जाता है। साथियों चौथा जो फॉर्मूला मैं आपको बताने जा रहा हूं वो हमें गाभिन भैंस को नहीं देना है। जो भैंस गाभिन नहीं है उसको आप आराम से इस्तेमाल करें। और इस फॉर्मूले में हमें जो विशेष चीज़ काम में लेनी है वो है बाजरा जो होता है खेतों में लगा हुआ होता है, उस समय उसकी जो जड़ें होती है, यानी हम ऊपर से बाजरे के तने वगैरह काट लेते हैं, यानी कि कड़बी जो जिसको हम बोलते हैं, कड़बी काट लेते हैं। उसके बाद जो जड़ें बचती है जिसको हम बाजरे का झुंडा बोलते हैं, वो ज्वार का भी हो सकता है। तो इन दोनों में से किसी का भी जो झुंडा है वो हम लेंगे और उसकी अच्छी तरह से कुतरन कर लेंगे। कुतरन करने के बाद उसे हम पानी में उबालेंगे और पानी में उबालने के बाद जब हम ठंडा कर लें, उसके बाद उसे छान करके वो जो पानी है वो हमें अपनी भैंस को देना है। ये भी कब्जी में बहुत ही अच्छी प्रभावी दवा है। साथियों, जो भाई हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उनसे मैं विशेष निवेदन करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जिनके भी घर में पशु है उन तक हमारे ये वीडियो ज़रूर पहुंचाएं, क्योंकि जहां पे भैंसें हैं वहां पे उनकी कब्जी की शिकायत होने की भी संभावनाएं रहेगी। यानी कि कब्जी का जो इलाज है जो मैंने अभी इस वीडियो में बताया है, हालांकि कब्जी बहुत ही विस्तृत सब्जेक्ट है और इसमें कई प्रकार की देसी दवाइयां हैं, कई प्रकार की मार्केट से मिलने वाली दवाइयां हैं, तो ये एक विस्तृत सब्जेक्ट है जो कि अगर हम पूरा बताने बैठ गए तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। साथियों, मुझे उम्मीद है कि जो मैंने चार इसमें इलाज आपको बताए हैं वो इलाज भी अगर आप समय पे कर लेंगे तो ये जो कब्जी की समस्या, गोटे की समस्या जो हमारी भैंस को हो रही है, जमाव की समस्या, वो आसानी से दूर हो जाएगी। तो साथियों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर कर दें। हमारे चैनल के बारे में, हमारे वीडियो के बारे में या किसी भी प्रकार के इलाज के बारे में आपको अगर समझ में नहीं आया है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और हमारा ये जो वीडियो है सभी पशुपालक भाइयों तक शेयर करें, सभी जगह शेयर करें। तो साथियों, आज के लिए बस मैं इतनी ही जानकारी दूंगा। मिलते हैं अलग वीडियो में अलग जानकारी के साथ नेक्स्ट टाइम। धन्यवाद।